नमस्कार दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है मेरे YouTube channel Lab Tech Kumod पर। आप लोगों के बहुत क्वेरी आ रही थी कमेंट्स या व्हाट्सएप के माध्यम से कि सर काउंसलिंग कब तक आयोजित होगी, काउंसलिंग कब तक आयोजित होगी। तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ ESB group 5 counselling 2024 अभी कुछ दिनों पहले जो है रिजल्ट जारी हुआ था, जिन लोगों का सिलेक्शन हुआ है और जिन लोगों के वेटिंग भी आए हैं वो भी ये सारे डॉक्यूमेंट्स तैयार कर रखें। और पिछला जो हमारा एक वीडियो मैंने अपलोड किया था डॉक्यूमेंट्स वाला, वो डॉक्यूमेंट्स वो मैंने आपको बताए थे। तो all paramedicals and nursing cadre, अब ऑल पैरामेडिकल से संबंधित ये है कि ECG technician, radiographer, lab technician, lab assistant, lab attendant, जितने भी कैडर हैं पैरामेडिकल के अंतर्गत आने वाले, सबकी काउंसलिंग के लिए आपको जानना जरूरी है कि कब होगी, कैसे होगी और कहाँ होगी। तो मैं आपको एक एक जवाब देता हूँ कि कब होगी, तो बहुत जल्द होगी। खासकर मेडिकल कॉलेज की जो काउंसलिंग है वो बहुत जल्द होने वाली है और जो डीएचएस की है वो भी होने वाली है। क्यों? क्योंकि मुख्यमंत्री जी एक अप्रैल को जो है, एक सॉरी एक मार्च को नियुक्ति पत्र वितरण करना चाह रहे हैं। अभी हाल ही में जो है पटवारी की और group one, group sub group two की भी जो है काउंसलिंग आयोजित हो रही है। अब मैं आपको समझा देता हूं कि होगी कैसे काउंसलिंग। तो आपको समझना है पैरामेडिकल और नर्सिंग की जो है अत्यंत आवश्यक सेवाएं होती हैं, खासकर दोनों पार्ट्स में, नंबर वन डीएमई और नंबर टू डीएचएस। हमारे यहाँ दो तरह की स्वास्थ्य सेवाएं संचालित होती हैं। तो डीएमई से मतलब है डायरेक्टरेट ऑफ मेडिकल एजुकेशन और डीएचएस से मतलब है डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ सर्विसेज। दोनों की ऑफिशियल साइट देखो, एमपी डीएमई है और एमपी डीएचएस है। आप ऑफिशियल साइट पे भी जाके आप न्यू जो लेटेस्ट अपडेट है वो देख सकते हैं। Then directorate of medical education में होता क्या है कि सारे मेडिकल कॉलेजेस हैं। अब मेडिकल कॉलेजेस की जो काउंसलिंग होती है, चूंकि ये सब ऑटोनोमस बॉडी हैं, तो ऑटोनोमस बॉडी में वो चाहें तो आज भी नोटिफिकेशन जारी कर सकते हैं और काउंसलिंग करा सकते हैं। तो आप लोगों को सिर्फ क्या करना है कि जिनका जिस मेडिकल कॉलेज में सिलेक्शन हुआ है, सपोज किसी का डीएमसी में हुआ है, मतलब दतिया मेडिकल कॉलेज में, किसी का शिवपुरी मेडिकल कॉलेज में, किसी का विदिशा मेडिकल कॉलेज में, तो आप ऑफिशियल साइट पे जाएं और ऑफिशियल साइट पे लगातार जो है चीज़ें अपडेट होती रहती हैं, वहाँ पे आपको नोटिफिकेशन मिल सकता है या फिर आपको वो मेल के द्वारा भी आपको बताएंगे। तो जो जिन जिन लोगों के मेडिकल कॉलेज में हुए हैं डीएमई में, वो अपना देखते रहें डेली के डेली। अब एमपीडीएचएस का मैं आपको बता रहा हूँ, इसकी काउंसलिंग दो तरह से आयोजित होती है। एक तो होती है मध्य प्रदेश भोपाल लेवल पे और दूसरा होती है संभागीय स्तर पे, दूसरी होती है संभागीय स्तर पे। तो अब ये फर्क क्या है, बोले सर आप अंतर क्या है? अगर मध्य प्रदेश भोपाल जो कि जेपी हॉस्पिटल जिला अस्पताल है वहां पे होगी, तो वो आपको डिस्प्ले करेंगे कि कौन सी पोस्ट कहां पर खाली है और कौन से संवर्ग की है, मतलब S T, S C, O B C, क्योंकि इस बार बहुत सारी बैकलॉग पोस्ट थी, तो आपको चॉइस फिलिंग के चांसेस मिलेंगे। कहने का मतलब कि आपकी मनचाही जगह मिलेगी। आप बोलोगे मुझे सागर संभाग जाना है, आप बोलोगे सागर में मुझे दमोह जाना है, दमोह में मुझे सी एच सी पथरिया लेना है, क्योंकि ये वाली जो सर्विसेज होती हैं वो P H C, community health health centre, civil hospital and district hospital. तो आपको ये सारी चीज़ें आपको अपने मन मुताबिक मिल सकेंगी। और अगर संभागीय स्तर होती है तो कमिश्नर ऑफिस में होती है, कमिश्नर ऑफिस में होगी तो फिर वो आपको प्रोवाइड कराएंगे अकॉर्डिंग टू बैकलॉग पोस्ट, जहां जहां पे बैकलॉग पोस्ट खाली है। सो, ये जानकारी थी काउंसलिंग की। अब आप लोगों की कुछ कुछ क्वेरी आ रही थी कि सर मेरे पास जो है मैरिज सर्टिफिकेट नहीं है, मैं क्या करूं। तो मैरिज सर्टिफिकेट अगर हो तो, मैंने पहले भी आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वाले वीडियो में बताया कि अगर हो तो, नहीं है तो बिल्कुल भी आपको कोई दिक्कत नहीं है। फिर भी आपको अगर कंफ्यूजन लग रहा है तो आप एक एफिडेविट बना के ले जाएं। दूसरी क्वेरी आ रही थी टेंथ मार्कशीट की, तो टेंथ मार्कशीट केवल उपयोग में आती है डेट ऑफ बर्थ के लिए, बाकी किसी चीज़ के लिए नहीं आती। दूसरी चीज़ मैं आपको बता दूं वेटिंग वालों के लिए स्पेशली कि वेटिंग वालों का क्या होगा। तो वेटिंग वालों को मैं आपको जानकारी दे दूं कि भैया कम से कम 20 लोग ऐसे मैं पर्सनली नाम जानता हूं, 8 से 10 तो डीएमएलटी स्टूडेंट है जिनकी एग्जाम हो चुके हैं, उनमें से भी 5 स्टूडेंट ऐसे हैं कि अभी एग्जाम नहीं हुए हैं फिर भी पेपर दिया है और उनका सिलेक्शन हुआ है। किसी का शिवपुरी में हुआ, किसी का दतिया में हुआ, किसी का डीएचएस में हुआ है। तो वेटिंग आप लोगों की क्लियर होने वाली है, इतना तय है। तो वेटिंग वाले बच्चे बिल्कुल निराश ना हों। वेटिंग वालों के लिए मैं इतनी सी हेल्प कर सकता हूं, क्योंकि हमारे पास मध्य प्रदेश से, इवन बिहार से और यूपी से भी बच्चों के फ़ोन आते हैं कि सर मेरा यहाँ सिलेक्शन हुआ, तो मेरे को पता है, पर मैं नाम नहीं बताऊंगा कि किसका कहाँ सिलेक्शन हुआ है, और ये भी मुझे पता है कि कितनी वेटिंग कहाँ क्लियर होने वाली है, चाहे वो फार्मासिस्ट की हो, चाहे वो लैब टेक्नीशियंस की हो, एएनएम की हो, रेडियोग्राफर्स की हो, किसी की भी हो। तो मैं इतनी मदद कर सकता हूँ कि आप लोग एक ग्रुप बनाओ, nine eight two six three four seven eight five one, ये मेरा नंबर है। आप लोग एक ग्रुप बना सकते हो वेटिंग वाले, और ख़ासकर जिनकी one two three four ten twenty या अंडर थर्टी वेटिंग है। सो आप क्या करोगे कि एक ग्रुप बना के देखो क्या होता है कि अभी हाल ही में एक व्यापम का ESB का कैलेंडर जारी हुआ है ग्रुप फाइव के लिए कि नवंबर में वो परीक्षा आयोजित करेंगे। तो सरकार क्या चाहती है कि आपके वेटिंग से पद ना भरे जाएं और वो खाली रह जाएं, तो हम बैकलॉग कोटे में डाल के फिर से निकालें। उससे ये होता है कि जितने बेरोजगार बच्चे होते हैं वो खुश होते हैं कि चलो सरकार ने आखिर निकाली तो वैकेंसी। तो अगर ऐसे में आप अगर संपर्क नहीं करोगे संचालनालय से, डीएचएस से, तो आपका कुछ नहीं होने वाला, इस बात की गारंटी है मेरी। सेकंड काउंसलिंग आयोजित होगी ही नहीं। पर अगर जैसे ही डीएचएस की प्रथम काउंसलिंग आयोजित हो जाती है और आपको लगता है कि इतनी पोस्ट खाली हैं, तो आपको उसके लिए सक्रिय होना पड़ेगा। वो सक्रिय सक्रिय होने से आपका क्या होगा कि तभी वेटिंग क्लियर होगी, नहीं तो वेटिंग क्लियर आपकी होने वाली है नहीं। सो, ऐसी ही जानकारी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और देखते रहें मेरा यूट्यूब चैनल। Thank you.